अगर हम लोग एक सर्कल और एक लाइन की बात करें तो सर्कल और लाइन में तीन तरह के रिलेशन हो सकते हैं। पहला, अगर कोई सर्कल है उससे लाइन यहाँ से जा रही है या दूर से कहीं से भी जा रही हो, वो कहीं से भी जा सकती है, तो उसको बोलेंगे नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन। दूसरा, अगर सर्कल है ये, इससे एक पॉइंट से कहीं से बस टच करके निकल रही हो तो उसको बोलेंगे TANGENT. और तीसरा, उसको कट करते हुए यहाँ से जाए या यहाँ से जाए या यहाँ से जाए कहीं से भी, तो उसको बोलेंगे सेकेंट। तो इसके ऊपर के थ्योरम पढ़ते हैं। अगर हम लोग कोई सर्कल ले लें, मान लो ये सर्कल हो गया हम लोग का, इसके ऊपर से टच करती हुई लाइन जाएगी, सिर्फ एक पॉइंट से जो लाइन टच करती है वो कौन सी लाइन होती है, TANGENT. तो ये जो पॉइंट जहाँ से ये टच कर रहा है और सर्कल का रेडियस बना दे इस पॉइंट पे, रेडियस तो जानते हैं, रेडियस यहाँ पे बना देंगे तो इन दोनों के बीच में, इस लाइन में और रेडियस में 90 डिग्री का एंगल बनेगा, यानी ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होंगी। ये हम लोग का पहला थ्योरम है। इसका कन्वर्स भी ट्रू है। अगर तुम रेडियस जो है ये तुम्हारा, इसके ऊपर से कोई लाइन ऐसी बना दो जो परपेंडिकुलर है तो उस लाइन का नाम TANGENT हो जाएगा। मतलब बात एक ही है, बस घुमा फिरा के बोली गई है। कन्वर्स हमेशा उल्टा होता है थ्योरम का। अब नंबर ऑफ TANGENT कितने हो सकते हैं, नंबर ऑफ TANGENT भी एक बता दे रहे हैं कितनी होती है। जैसे सर्कल है, ये, ये सर्कल है, थोड़ा सा टेढ़ा बन गया है, हम्म, ये सर्कल है। अगर इसके अंदर पॉइंट लिया जाए TANGENT के लिए तो अंदर पॉइंट लेंगे और इस लाइन पे TANGENT बनाना है। ये तो सेंटर हो गया, कोई और पॉइंट ले ले रहे हैं इस पे, तो इसके ऊपर लाइन बनाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है ये दो जगह से कट करेगा। जब इसकी लाइन खींची जाएगी तो ये दो जगह से कट कर रहा है, तो इसको हम लोग TANGENT नहीं सेकेंट कहेंगे। यानी अगर पॉइंट तुम्हारे सर्कल के अंदर है तो उसमें नंबर ऑफ TANGENT ज़ीरो होंगे, सेकेंट बन सकता है, TANGENT नहीं बन सकता है। अगर तुम्हारा पॉइंट सर्कल के ऊपर है, जैसे सर्कल पे कहीं पे भी एक पॉइंट ले लें, ये यहाँ से एक लाइन बनाएंगे तो ये हम लोगों का TANGENT एक बन सकता है। और सर्कल के बाहर अगर कोई पॉइंट ले लिया, जैसे ये पॉइंट, यहाँ से TANGENT बनाना है तो यहाँ से लाइन बनाएं, एक जगह ये यहाँ पे टच कर रहा है, अभी ये इतना ठीक से नहीं बन रहा है लेकिन इसको रफली समझना है, यहाँ पे करेंगे तो इधर से टच करेगा, यानी दो बन सकते हैं। हम लोग के पास तीन केसेस आएंगे। सबसे पहला, इफ पॉइंट इज इनसाइड तो ज़ीरो हो जाएगा।
If point is on the circle, on word यहाँ पे ज़रूरी है, यानी सर्कल के ऊपर ही, सर्कल के पैरामी, सर्कल के पेरीमीटर में कोई भी पॉइंट लिया जाए तो सिर्फ एक TANGENT बनेगा। इफ़ पॉइंट इज़ आउटसाइड, अगर पॉइंट को सर्कल के बाहर लेंगे तो दो बन सकते हैं मैक्सिमम, ज़ीरो ज़ीरो बनेंगे अगर पॉइंट इनसाइड है। जैसे इनसाइड का एग्जांपल ये लिया था, तो ये जो है इससे लाइन बनाएंगे तो सेकंड बनेगा। अगर सर्कल पे लेंगे तो एक ही बन सकता है, और पॉइंट बाहर लिया था तो दो बन के आए थे हम लोग के पास। हम्म, एक और थ्योरम पढ़ना है। अगर ये हम लोग का सर्कल हो गया, हम्म, अब जैसे हमने दो बताए थे ना, दो होते हैं, इफ पॉइंट इज आउटसाइड तो दो TANGENT बनेंगे। तो जैसे आउटसाइड में एक पॉइंट ले लिया, अब इससे दो TANGENT बनाएंगे। एक स्केल दे दो मैंने मुझे, ये जाने दो, हम्म, हो गया। ये दो पॉइंट बन के आ गए। ये पॉइंट हम लोग का पी मान ले रहे हैं और दो जहाँ पे दो पॉइंट्स पे टच कर रहा है उसको ए और बी मान लिया। तो पी ए की लेंथ पी बी के इक्वल होगी। सबसे पहला क्या, इससे हम लोग तीन लॉज निकालेंगे। एक तो हुआ पी ए की लेंथ पी बी से इक्वल है, ये पहला लॉ हो गया। दूसरा लॉ क्या होगा हम लोग का, the tangent subtend equal angles at the centre. क्या मतलब हुआ इसका, जो TANGENT है वो सेंटर पे, जैसे ये हम लोग का पॉइंट हो गया सेंटर, उस पर इक्वल एंगल सबटेंड कर रहे हैं, यानी इक्वल एंगल सबटेंड करना समझते हैं। जैसे ये लाइन ज्वाइन कर दे रहे हैं सेंटर से पॉइंट आउट साइड पे, तो ये TANGENT है, ये सेंटर पे इस एंगल को, हाँ इस एंगल को, ये ज़रूरी नहीं है, थोड़ा 90 जैसा लग रहा है, ज़रूरी नहीं है, ये इस एंगल को सबटेंड करेगा। और इसी तरह ये पीबी वाला जो है इसको ज्वाइन कर दें तो ये वाला एंगल, अब ये दोनों एंगल जो हैं वो सेम आएंगे, यानी इसको अगर एंगल एक्स मान रहे हैं, इसको एंगल वाई, तो angle x is equals to angle Y, angle x हमारा वाई के इक्वल होगा। तीसरा लॉ जो हम लोग का आएगा, हम्म, तीसरा एंगल ये हो, तीसरा थ्योरम ये होगा जो, हम्म, तीसरा हम लोग का लॉ जो है वो ये होगा, किसी पॉइंट को सर्कल के सेंटर से जब ज्वाइन करेंगे, यानी ये जो पीसी लाइन है, इस पीसी लाइन पे जो इंक्लिनेशन बना रहा है हम लोग का TANGENT, दो TANGENT है ना, एक पीए है और एक पीबी TANGENT है। ये सबसे पहला TANGENT लिया जाए अगर पीए, तो ये जो है इस लाइन पे जो इंक्लिनेशन दे, इंक्लिनेशन मतलब समझते हैं ना, इंक्लिनेशन यानी जैसे कोई एग्जांपल ले लो, इंक्लिनेशन का ये लाइन है, इस लाइन पे दूसरी लाइन कितनी झुकी हुई है, यानी अगर ये जो है थर्टी डिग्री से झुकी हुई है तो ये इसका इंक्लिनेशन हो जाएगा। इंक्लाइन मतलब किसी पे झुकी होना या किसी के ऊपर कितना इंक्लिनेशन है उसका। तो अगर ये जो है थीटा है तो ये भी थीटा होगा, यानी P angle P A P C, angle A P C किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल सी पी बी। इस तरह से एंगल्स को नेम किया जाता है सी पी बी। ये वाला एंगल लेना है तो सबसे पहले यहाँ से शुरू करें, जो एंगल है उसको बीच में सी पी बी। तो एंगल ए पी सी किसके इक्वल हो गया, एंगल सी पी बी। अब एक और हमारा थ्योरम है, ये थ्योरम ज़्यादा यूज़ नहीं होता है लेकिन फिर भी इसको बुक से पढ़ ले रहे हैं। If two circles touch then the point of contact lies on the straight line joining their centre. अगर दो सर्कल टच कर रहे हैं, जैसे पहला वाला डायग्राम देखें, ये कहाँ पे टच कर रहा है, पॉइंट पी पे। दो सर्कल टच कर रहे हैं तो उनका point of contact, point of contact यानी वो कहाँ पे कॉन्टैक्ट यानी एक दूसरे से मिल रहे हैं, वो किधर लाई करेगा, on the straight line joining their centres. A और बी दोनों की सेंटर है, इसको ज्वाइन करेंगे तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पी इसी के ऊपर आएगा। जैसे दूसरा डायग्राम देखा जाए, ये सर्कल है, इसके अंदर एक और सर्कल है, दोनों कहाँ पे टच कर रहे हैं, पी पे। तो ए जो है बड़े वाले सर्कल का सेंटर है, बी जो है छोटे वाले सर्कल का सेंटर है। इसके ऊपर लाइन खींच दी जाए तो ये जो पी यानी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वो किस पे लाई कर रहा है, इसी लाइन पे आएगा। इसके ऊपर एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है, circles touch externally if only and only if R one plus R two is equals to D. अगर आर वन और are to क्या है यहाँ पे, आर वन और are to यानी दोनों के
पॉज करो पहले।
हम्म, एक इसमें इंपॉर्टेंट थ्योरम है, अगर आर वन और are to बिगर और स्मॉलर सर्कल के रेडियस होंगे तो सर्कल्स अगर एक्सटर्नली टच करेंगी तो R one plus R two is equals to D होगा। डी यानी डिस्टेंस बिटवीन their centre. जैसे इसका एग्जाम्पल ले लें, अगर ये, अगर ये कोई बड़ा वाला सर्कल है और ये एक छोटा सर्कल है, आर वन बड़े वाले सर्कल का रेडियस है और are to छोटे वाले सर्कल का रेडियस है, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है R one plus R two. लेकिन अगर ये इंटरनली टच करेंगी तो क्या होगा, R one minus R two. इसका भी एग्जाम्पल ले ले रहे हैं, जैसे ये वाला बड़ा सर्कल है और ये वाला छोटा सर्कल है, बड़े वाले सर्कल का रेडियस क्या होगा, आर वन, छोटे वाले सर्कल का सेंटर इधर आएगा, रेडियस ये हुआ तो ये are to हो जाएगा। अब आर वन पूरा ये है, are to ये है, आर वन में से are to हटा देंगे तो कितना पॉइंट बचेगा, सिर्फ इतना। आर वन में से are to हटा दिए तो इतना पार्ट बचेगा, तो वो क्या हो जाएगा, दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस डी, यही जो पार्ट है वो क्या आ जाएगा, डी। यहाँ पे ये पूरा पार्ट जो है वो क्या आ जाएगा, डी। तो डी के दो केसेस आ गए, ये दो ज़रूरी हैं।
अगर आर वन और are to add कर देंगे तो डी आएगा। कब? जब सेंटर सर्कल जो है वो एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। R one minus R two D के इक्वल कब आएगा? जब सर्कल इंटरनली टच कर रहे हैं। हम्म। अब हम लोग का एक और थ्योरम है, if two chords of a circle intersect internally और externally then the products of the length of segments are equal. यानी दो कॉर्ड हैं, जैसे पहला वाला डायग्राम देखो। हम्म, अगर दो कॉर्ड्स हैं, जैसे कॉर्ड क्या होता है, कोई भी कॉर्ड क्या होता है बताओ।
कोई भी वो सर्कल के अंदर जो लाइन होती है अदर देन डायमीटर और रेडियस is called
हम्म हम्म डायमीटर के सिवा कोई भी लाइन पूरा खींचोगे जो दो पॉइंट पे टच करे तो वो कॉर्ड कहलाएगा। अब कोई भी दो कॉर्ड जो है वो आपस में इंटरसेक्ट कर रही है, देखो यहाँ पे काट रही है एक दूसरे को, काटना इंटरसेक्ट करना, तो P A into P B is equals to P C into P D आएगा। यानी कि चार पॉइंट्स बन रहे हैं ना, ए बी और सी डी, तो पी से सबका direction low, P A P B P C P D, ये दोनों का प्रोडक्ट इक्वल आएगा। ये वाला देखेंगे P A into P B is equals to P C into P D, ये ज़रूरी है यहाँ पे। अब ये सिर्फ इंटरनली के लिए नहीं होता है, एक्सटर्नली भी देखा जाए, जैसे ये वाले डायग्राम में देखो, ये वाले डायग्राम में जो ये लाइन है, ये कॉर्ड है, ये बाहर की ओर भी जा रही है, इसको बाहर भी बढ़ा दिया गया है, और ये वाली कॉर्ड है ये बाहर जाके इंटरसेक्ट कर रही हैं, यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो इसमें भी सेम लॉ लगेगा, P A into P B is equals to P C into P D. तो यहाँ पे क्या होगा, हमने बताया था ना जो पॉइंट जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ से डिस्टेंस लोगे चारों पॉइंट का, यानी पहले कॉर्ड में देखो P A into P B किसके इक्वल होगा, P C into P D.
C
अब अगला वाला जो लॉ है उसके लिए सबसे पहले अल्टरनेट सेगमेंट समझना पड़ेगा। जैसे ये हम लोग का सर्कल हो गया और ये वाला TANGENT हो गया, ये थोड़ा अंदर हो गया है, हम्म, ये TANGENT हो गया। इसके ऊपर अगर कोई कॉर्ड खींच दोगे तो अल्टरनेट सेगमेंट क्या होगा, जैसे ये बना दिया हम लोगों ने ट्रायंगल, ठीक है, तो यहाँ का एंगल देखा जाए तो इसके लिए अल्टरनेट सेगमेंट क्या है, ये पूरा एरिया। या फिर ये लॉ केवल इतना समझ सकते हैं कि अगर तुम ये ट्रायंगल बना, ये TANGENT जा रही है और इसकी एंगल ये बना रही है कॉर्ड के साथ, जैसे ये ए बी कॉर्ड मान लो और ये बी पॉइंट पे TANGENT है, तो ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। इसी तरह एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे सर्कल ये बना लिया और ये वाला TANGENT बना दिया, हम्म, जैसे इस बार हम लोगों ने ऐसे बनाया था, देखो यहाँ पे ऐसे बनाया था, तो ऐसे बनाने की जगह इस साइड बना के देखते हैं और यहाँ से ट्रायंगल बनाया, तो ये एंगल किसके एंगल के इक्वल होगा, इस वाले के, तो ये एंगल इसके इक्वल हो जाएगा। अगर ऐसे बनाएंगे तो इसके इक्वल होगा, चाहे तो इसमें बना के देख भी सकते हो, इसको ये बना दो तो ये एंगल डबल इक्वल्स करके दिखा दे रहे हैं, ये एंगल इसके इक्वल होगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। ये डायग्राम में दिया भी हुआ है। ये वाला एंगल देखिए, अगर ये वाला एंगल इसके इक्वल हो गया और ये वाला एंगल इसके एंगल के इक्वल हो गया। एक और हम लोग का थ्योरम है, अगर कोई कॉर्ड और tangent, if a chord and tangent intersect externally then the product of the lengths of the segment of chord is equal to the square of the length of tangent. ये तो पूरा स्टेटमेंट है, इसका मतलब समझें। अगर कोई कॉर्ड और TANGENT इंटरसेक्ट करे, जैसे पहले हम लोगों ने क्या लिया था, TANGENT और TANGENT इंटरसेक्ट कर रहा था ना, TANGENT था। यहाँ पे क्या है, ये कॉर्ड है, ठीक है, ये कॉर्ड है और ये वाला TANGENT है। देखो ये एक ही पॉइंट पे टच कर रहा है और ये दो पॉइंट पे, तो ये वाला कॉर्ड हुआ और ये वाला TANGENT हुआ। ये दोनों जब इंटरसेक्ट करेंगे तो TANGENT की लेंथ का स्क्वायर यानी पी टी का स्क्वायर जो है वो किसके इक्वल होगा, P A into P B, P A into P B is equals to P T square.
P B into B
ये वाला थोड़ा सा इक्वल किसके लग रहा है, इस वाले लॉ के। दो कॉर्ड्स इक्वल थी तो क्या कर रहे थे हम लोग, P A into P B is equals to P C into P D. पर यहाँ पे डिफरेंस क्या है, यहाँ पे TANGENT बन गई है, तो P A into P B किसके इक्वल होगा, पी टी स्क्वायर। यहाँ पे TANGENT हो गया पी टी स्क्वायर। तो इन दोनों का डिफरेंस याद रखना। अब इसके ऊपर के क्वेश्चंस करेंगे। तो इसका पहला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। पहला क्वेश्चन क्या है, find the length of tangent drawn to a circle of radius three centimetre. Length of tangent निकालनी है, जो निकालना है पहले वो मार्क करेंगे। Length of the tangent drawn to a circle of radius three centimetre, यानी अगर डायग्राम बनाएं तो एक सर्कल है जिसका रेडियस थ्री सेंटीमीटर है। From a point distant, question दिख नहीं रहा, from a point distant five centimetre from the centre, एक ऐसे पॉइंट से जिसका डिस्टेंस फाइव सेंटीमीटर है सेंटर से। तो इसके ऊपर अगर हम लोग पॉइंट ये ले लूँ, ये पॉइंट है, इसका डिस्टेंस फाइव सेंटीमीटर मान लें, तो अगर इसकी लाइन बनाएंगे हम लोग यहाँ से, ये TANGENT बन गई, थोड़ा सा ओवरलैप कर रहा है, वो सही कर लेना अपने में। तो ये प्रॉपर्टी हम लोगों ने पढ़ी है, जब भी कोई TANGENT किसी सर्कल से पास करता है तो उसके रेडियस से 90 डिग्री बनाता है, यानी ये एंगल क्या हो गया हम लोग का 90 डिग्री। तो पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से अगर देखा जाए पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से देखा जाए तो ये जो है ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। ये 90 डिग्री है, ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेन्यूस है और ये बेस हो गया।
हाइपोटेन्यूज तो C square plus B square equals to H square.
बी डाल दे रहे हैं। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, हाइपोटेन्यूस का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूस क्या है यहाँ पे, ये, तो हाइपोटेन्यूस फाइव का स्क्वायर इज इक्वल्स टू थ्री का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर।
Five centimetre.
जो निकालना होता है उसको अकेले करेंगे, फाइव का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस में थ्री स्क्वायर था, यहाँ माइनस हो गया। फाइव का square twenty five minus three का square nine, B square. Twenty five minus nine हम लोग का क्या हो जाएगा, sixteen is equals to B square. B क्या हो जाएगा, अंडर रूट सिक्सटीन फोर। तो ये हमारा आंसर आ गया। तो बाकी क्वेश्चन अगर आपको सॉल्व करनी है या आपको इसके क्वेश्चन लगाइएगा, अगर इसके क्वेश्चन आपको नहीं आते तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं एक लाइव सेशन करूँगी और आप लोग के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करके दिखा दूँगी। तो आप लोग बताइएगा ज़रूर। Thank you.